Welcome learners, this is your mentor, teacher and friend here. आज हम लिटरेचर पोर्शन में शेक्सपियर का एक romantic tragedy Romeo and Juliet को डिस्कस करेंगे, ठीक है। उससे पहले एज यूजुअल हमारा एक क्विक रिवीजन। जी, लास्ट वीडियोस में, लास्ट वीडियो में मैंने टाइटस एंड्रोनिकस को डिस्कस किया था आपके साथ में, ठीक है, जिसको हमने देखा कि वो प्ले जो पब्लिश किया गया था पंद्रह सौ चौरानवे में, ठीक है। ब्लड शेड ट्रेजेडी का ये, हॉरर ट्रेजेडी का ये, रिवेंज ट्रेजेडी का ये, है ना, ये सभी एक ही हैं। ओके, इसमें हमने टाइटस एंड्रोनिकस को देखा था और उसमें एक सैटनियस एक राजा था और उसका एक छोटा भाई बसेनियस था, टाइटस एंड्रोनिकस के बच्चे थे और उनमें जो है, जो ल्यूसियस था, क्विंटस था, मार्टियस था, म्यूटियस था और लेविनिया, ये सभी टाइटस के बच्चे होते हैं, ठीक है। और डेमेट्रियस, अलार्बस और किरोन, ये सभी टैमोरा जो गोथ्स की रानी है उनके बेटे होते हैं, ठीक है। उसके साथ में आरोन एक हबशी यानी मूर होता है जो कि टैमोरा का बिलव्ड होता है और टैमोरा मैंने आपको बताया गोथ्स की रानी होती है। और तो बस ये तो हमारा एक क्विक रिवीजन था। अब आते हैं अब अपने मेन स्टोरी पे, ठीक है, Romeo & Juliet. देखिए, Romeo & Juliet जो है उसको पंद्रह सौ चौरानवे से लेके पंद्रह सौ पंचानवे के बीच में लिखा गया था, ठीक है। और ये Romantic Tragedy है जैसा हमने बताया, और इस प्ले की सेटिंग रखी गई है वेरोना जो इटली में है, ठीक है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि जो वेरोना है उसको कहा जाता है the city of love, okay, most important. उसके बाद में आप ये भी जान लीजिए जो जूलियट है वो जूलियट की एज होती है थर्टीन ईयर ओल्ड और जो Romeo होता है उसकी एज होती है सिक्सटीन ईयर ओल्ड, ठीक है। अच्छा, अब आप मुझे, अ, एक इसमें एडिशनल फैक्ट ये बताएंगे कि Romeo & Juliet जैसा एक और प्ले है एक और राइटर का, उस राइटर ने उस प्ले में जो, अ, ये जो ट्रेजेडी है Romeo & Juliet, इसकी जो एंडिंग है वो एक हैप्पी हैप्पी एंडिंग रखी है। वो कौन सा प्ले है और कौन सा राइटर है आपको मुझे बताना है, ठीक है। आ जाते हैं अपने मेन कैरेक्टर्स पे विदाउट <coughs> बिना देर किए हुए। चलिए, Escalus prince of Verona, Verona का प्रिंस है एस्किलस, ठीक है। पेरिस किंग्समैन टू प्रिंस, ठीक है, ये एक पेरिस है, एक किंग्समैन है, कहाँ का, प्रिंस का, ठीक है जी। Mont, Montague and Capulet are heads of two houses at variance with each other. Montague and Capulet दो फैमिलीज के मुखिया होते हैं, ठीक है, और दोनों फैमिलीज के बीच में दुश्मनी होती है, अभी आपको स्टोरी में पता चलेगा। ओके, Romeo है सन टू मॉन्टेग, मॉन्टेज का बेटा है ये। Mercutio kinsman to the prince, prince का ये किंग्समैन है और इसके साथ ही वो Romeo का फ्रेंड भी है। Okay, Benvolio nephew to Montague and friend to Romeo, ये भी जो बेनवोलियो है वो मॉन्टेग का भतीजा है और वो Romeo का दोस्त भी है, ठीक है। और जो टाइबाल्ट है वो लेडी कैपुलेट का भतीजा है। ओके, और जो बाल्थाजर है वो Romeo का सर्वेंट होता है। Next, Samson to Capulet, ये कैपुलेट फैमिली के नौकर हुआ, हुआ करते हैं, ठीक है।
And Gregory are servants
कौन? Samson and Gregory ji. Lady Capulet कौन है? ये क्या, सॉरी जी जी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। लेडी कैपुलेट जो है ये कैपुलेट की वाइफ होती हैं, ठीक है। और लेडी मॉन्टेज जो होती हैं ये मॉन्टेज फैमिली की यानी मॉन्टेज की वाइफ होती हैं। ओके, और जो जूलियट है वो कैपुलेट फैमिली की डॉटर होती है, ठीक। और इसके बाद आते हैं फ्लायर लॉरेंस और फ्रायर जॉन, ठीक है। तो ये थे हमारे सभी मेन कैरेक्टर्स। अब चलते हैं
हम स्टोरी की तरफ, ठीक है। The the play is set in Verona Italy. जैसा मैंने बताया प्ले की सेटिंग है इटली में, ठीक है। इटली, इटली में वेरोना है, वहाँ की particular. The play begins with a prologue sonnet. ये जो uh, आपका प्ले है ये स्टार्ट होता है एक सोनेट से, to households both in dignity से। Okay, there occurs a street brawl between the servants of Montague and Capulet. एक झगड़ा होता है मॉन्टेज एंड कैपुलेट फैमिली के सर्वेंट्स के बीच में, ठीक है, एक गली में। तो Capulet and Montague are sworn enemies. तो इस तरह से पता चलता है कि कैपुलेट एंड जो मॉन्टेग है ये बहुत ही कट्टर दुश्मनी के साथ में है। Okay, Escalus is the prince of Verona. जो एस्किलस है वो राजा है वेरोना का। ही इंटरवेंस एंड वार्न्स, वो आता है झगड़े लड़ाई में बीच में मध्यस्थता करता है और बताता है, चेतावनी देता है that any breach of peace will be punishable by death. अगर कोई शांति भंग किया तो वो जो है दंड देगा मृत्यु का, ठीक है। Count Paris who is kinsman, kinsman of Escalus, जो एक काउंट पेरिस है ये एस्किलस है, uh, जी जी काउंट पेरिस जो है वो एस्किलस का किंसमैन है, ठीक है। टॉक्स टू कॉपुलेट, वो कॉपुलेट फैमिली से बात करता है। क्यों बात करता है? He wants to marry Capulet's daughter Juliet. वो कैपुलेट की जो डॉटर होती है जूलियट उससे शादी करना चाहता है, ठीक है। तो Capulet asks him to wait for two years. तो जो कैपुलेट फैमिली वाले होते हैं वो उससे दो साल रुकने के लिए बोलते हैं। क्यों? Because Juliet is thirteen year old. Julius की जो, जूलियट की जो एज है वो थर्टीन ईयर की है। तो वो कहते हैं my child is yet a stranger, मेरी बच्ची अभी छोटी है या मतलब अ, अभी विवाह के योग्य नहीं है, कुल मिला के उनका ये कहना था। In the world she has not seen the change of the fourteen years, ठीक है।
Capulet invites him to attend a ball. Ball एक पार्टी समझ लीजिए। कैपुलेट फैमिली ने उसको इनवाइट किया एक पार्टी में, ठीक है। और Juliet is persuaded to accept Paris proposals by Lady Capulet and the nurse. तो जो जूलियट होती है उसको बहलवाया जाता है, है ना, क्यों, क्या करने के लिए, प्रिंस, अ, जो पेरिस है, काउंट ऑफ पेरिस, उसे शादी करने के लिए उसको मत-, मतलब रेडी कराया जाता है, ठीक है। उसका जो प्रपोजल है एक्सेप्ट करने के लिए बोलते हैं। कौन बोलते हैं, ये कहती है लेडी कैपुलेट और नर्स, ठीक है, जो कि कॉन्फिडेंट ही है किसकी, जूलियट की। ऐसे क्वेश्चंस भी एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आगे आगे चलते हैं। Mercutio is also a kinsman of Escalus. Aeschylus का एक किन्समैन है मर्क्यूशियो, ठीक है। He is a good friend of Romeo, वो Romeo का दोस्त होता है, अच्छा। और Romeo is the son of Montague, जो Romeo है, जो मॉन्टेग का बेटा है, बेनवोलियो is Romeo's cousin. तो, अ, Romeo का एक कजिन होता है, कौन, बेनवोलियो जी, दोनों एक दूसरे के कजिन ही होते हैं, ठीक है। Tybalt is the cousin of Juliet, और जो, अ, जूलियट फैमिली का एक कजिन होता है वो कौन है, टाइबाल्ट, ठीक है। Rosaline is Capulet's niece. Rosaline कौन है, ये, अम, अ, ये मैं आपको बता दूँ, ये Romeo की, अ, रो-, मतलब Romeo, अ, रोजलिन को पहले पसंद किया करता था, ठीक है, प्रेम किया करता था, ठीक है। रोजलिन is Capulet's नीस, तो ये कैपुलेट फैमिली की भतीजी रही होती हैं, ठीक है। Benvolio asks Romeo about his depression. तो जो ये रोजलिन होती है ना, तो इसके, अम, इस मतलब इस ये जो लव रहता है इसका Romeo का, अ, ये, अ, रोजलिन के, अ, Romeo, अ, रोजलिन के लिए ये बहुत काफ़ी परेशान रहते हैं, कौन, Romeo, ठीक है। तो, अ, उस लव को जो है सक्सेस ना हो पाने के कारण, यानी कुल मिला के जो डिप्रेशन होता है उनके लव का, इस डिप्रेशन की वजह से बेनवोलियो उससे बोलता है Romeo से डिप्रेशन को देख करके कि वो जो, अ, दू-, जो दूसरी फैमिली है जहाँ पे पार्टी है वहाँ पे ये इंजॉय करने के लिए Romeo को भी लेके जाए अपने साथ में, ठीक है। अभी आगे आप देखेंगे प्ले में ऐसा होता है। He finds that depression is the result of, जी बिल्कुल, result of Romeo's infatuation of और रोजलिन, है ना। तो जब वो देखता है कि उसका जो डिप्रेशन है लव में रोजलिन के लिए, वो उनको पार्टी में जाने के लिए इन्वाइट करता है, ठीक है। तो Benvolio and Mercutio ask Romeo to attend the ball, जी बिल्कुल। It is possible that he met, he may meet Rosaline, तो वो ऐसी आशा करते हैं कि हो सकता है कि पार्टी में उनको रोजलिन मिल जाए, ठीक है। तो Romeo attends the ball in disguise. तो जो Romeo रहते हैं, चूँकि, अ, दूसरी फैमिली में तो, अ, इनकी उससे दुश्मनी चलती है, तो ये लोग वेश बदल करके जाते हैं वहाँ पे, ठीक है। और इस प्ले में आपको मास्क सीन भी मिल जाएगी, ठीक है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। He hopes to play Rosaline but माफ़ कीजिएगा, मीट कहना था, मेरे मुंह से प्ले निकल गया, ठीक है। He hopes to meet Rosalind, तो वो ऐसा आशा करता है कि रोजलिन उसको वहाँ पे मिल जाएगी। But by chance he meets Juliet, ठीक है, लेकिन वहाँ पे उसको रोजलिन तो नहीं मिलती है, कौन मिल जाती है वहाँ पे उसको? जूलियट मिल जाती है, ठीक है। And falls in love with her, अब इनका जो, अ, प्रेम होता है वो जूलियट के प्रति हो जाता है, ठीक है। Juliet's cousin Tybalt recognises Romeo, तो जो जूलियट का जो कजिन है टाइबाल्ट, वो पहचान लेता है Romeo को और उसके दूसरे, अ, मित्रों को, यानी अदर मॉन्टेक्स, मॉन्टेज को, ठीक है, यानी जो Romeo के फ्रेंड्स रहते हैं उनको सबको पहचान जाता है वो, okay. They have to leave, तो इस वजह से जो Romeo और उसकी जो, अ, लोग साथ में फ्रेंड्स वगैरह गए होते हैं वो सभी लोग भाग जाते हैं। Now the balcony scene takes place.
अब देखिए इसमें बालकनी सीन्स भी है, मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है, ठीक है। तो अब ये सीन होता है, क्रिएट होता है, Romeo enters the Capulets orchard, यानी कि वो जाता है कहाँ पे, कैपुलेट के, अ, आंगन में। तो
Juliet appears on her balcony, तो जूलियट वहाँ पे बालकनी में आती है, ही टॉक्स टू हर, बात करती है, she expresses her love to him, और वहाँ पे वो अपने प्रेम को जाहिर करती है, ठीक है। Both of them agree to marry, और दोनों शादी करने के लिए रेडी हो जाती हैं। Both the lovers meet at the cell of Friar Lawrence, और ये दोनों जो लवर्स होते हैं ये सभी जो है फ्रायर लॉरेंस इसमें एक प्रीस्ट जैसे हैं और ये कॉन्फिडेंट होते हैं किसके, Romeo के, ठीक है। एक होता है कॉन्फिडेंट ही, एक होता है कॉन्फिडेंट। कॉन्फिडेंट के लास्ट में अगर ई लगा होता है ना तो इसका मतलब होता है कि लेडी कोई, आ, स्वामी भक्तनी कह सकते हैं आप उसको, ठीक है, विश्वास पात्र जी। तो ये जो फ्लायर, अ, लॉरेंस है ये Romeo के ये, अ, कॉन्फिडेंट होते हैं जी। तो Friar Lawrence hopes to reconcile the two families through the union of Romeo and Juliet. तो फ्रायर लॉरेंस ऐसा उम्मीद करते हैं, हो सकता है कि जब Romeo और जूलियट की शादी हो जाए, इन दोनों के मिलने से जो फैमिली का गुस्सा है, जो दुश्मनी है, वो खत्म हो जाए, ठीक है। They are secretly married the next day. तो अब शादी हो जाती है, ठीक है, नेक्स्ट डे। और Tybalt changes challenges Romeo to a duel, और इधर जो टाइबाल्ट होता है, जो कजिन होता है इनका जूलियट का, वो क्या करता है, एक डुअल रखता है, द्वंद्व रखता है, ठीक है, लड़ाई झगड़ा जो भी है। But Romeo refuses to fight as he has, लेकिन Romeo मना कर देता है, ओके जी। तो ये जो, अ, Romeo रहता है वो मना कर देता है। तो Mercutio does not like Tybalt's insolence and Romeo's wild submission. तो जो मर्क्यूशियो होता है वो पसंद नहीं करता है ये, अ, पहली बात तो टाइबल्स का इंसोलेंस को पसंद नहीं करता है, उसके बाद वो जब देखता है कि Romeo ने मना कर दिया है तो वो ये चीज़ भी नहीं पसंद करता है। फिर he gives his consent for the duel on behalf of Romeo, लेकिन वो क्या करता है, एग्री कर लेता है। क्यों, किसकी जगह पे, बिहाफ ऑफ Romeo, ठीक है, Romeo की जगह पे खुद आने के लिए रेडी हो जाता है।
Mercutio wounded and accidentally killed, लेकिन वो वहाँ जब जाता है तो लड़ाई करते वक्त वो काफ़ी चोटिल हो जाता है और वहाँ पे मारा भी जाता है, ठीक है। अब जो Romeo होता है परसुएस टेबल्स इन एंगर, अब वो काफ़ी क्रोधित हो जाता है टेबाल्ट के ऊपर, ठीक है। ही किल्स हिम, वो उसको मार भी देता है टेबाल्ट को। और Montague justifies that Romeo in right in killing Tybalt. अब जो मॉन्टेग होते हैं वो सभी लोग जो है ये जस्टिफाई करने में लग जाते हैं कि जो Romeo है उसने जो टेबाल्ट को मारा है वो वाजिब है, ठीक है। तो the Prince Escalus banishes Romeo from Verona. और उधर जो प्रिंस एस्केलस होते हैं उन्होंने ऑलरेडी वार्निंग दे रखी होती है कि जो भी लड़ाई झगड़ा करेगा उसको जो है मौत की सज़ा सुनाई जाएगी। तो क्या करते हैं प्रिंस एस्केलस, ये Romeo को जान से मारते तो नहीं है लेकिन वेरोना से बाहर कर देते हैं, निकाल देते हैं, ठीक है। और ये कहते हैं कि if he returns he will have to face the penalty to death, ठीक। तो ये कहते हैं कि अगर वो कभी यहाँ पे आया तो उसको मार दिया जाएगा, ठीक है। फिर क्या होता है जी, Romeo secretly spends the night in Juliet's chamber. तो चूँकि शादी हुई रहती है उन दोनों की, तो जो Romeo जो होता है वो रात में जूलियट के चैम्बर में उससे मिलने के लिए जाता है चुपके से, okay. Both of them consummate their marriage before taking refuge at Mantua. <clears throat> जी, तो जो Romeo होता है चूँकि उसको अगले दिन बाहर जाना होता है वेरोना के, तो इसीलिए वो अपनी जो शादीशुदा लाइफ है वो मिल करके जूलियट के साथ में स्पेंड करता है, ठीक है।
Capulet agrees to marry her to Count Paris. और कैपुलेट जो है वो एग्री कर जाती है शादी करने के लिए काउंट पेरिस से। He threatens her that he that he will disown her if she refuses to become Paris bride. तो इधर उसको डराया धमकाया जाता है कि उसको शादी करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो Friar Lawrence provides a sleeping poison. जी, तो जो फ्लायर लॉरेंस रहते हैं वो उसको एक ऐस, एक सोने की द, आ, सोने की मतलब जिसको आ, कुछ ऐसी पिल्स प्रोवाइड कराता है जिसको खा करके वो कॉमा में, जैसे कोमा में लोग जाते हैं उस तरीके से हो जाए और वो बिल्कुल एक डेथ की तरह लगे, ठीक है, यानी डेड लाश की तरह लगे बिल्कुल। लेकिन हालाँकि उसमें सचमुच में ऐसा होता है कि वो आ, कोई मृत नहीं होता है, बस एक मृत जैसी सीन क्रिएट कर देता है, ठीक है।
तो क्या होता है, if she takes the poison everyone will take her to be death, ठीक है। The truth is that the that the uh, poison puts a person into death like coma for the forty, uh, forty two hours. तो जी बिल्कुल वैसा ही ज, uh, जो uh, जब इस दवा को uh, लिया जाएगा, ग्रहण किया जाएगा तो 42 आवर्स के लिए एक डेथ लाइक कॉमा जैसी सिचुएशन क्रिएट क्रिएट हो सकती है और जिससे अगले लोग समझेंगे कि जो जिसने ये लिया है वो मर चुका है, ठीक है। और लेने कौन वाला था? जूलियट जी। इसमें हेल्प करते हैं उनको फ्रायर लॉरेंस। तो the fly the friar says that he will send a messenger to inform Romeo. तो जो फ्रायर होता है वो ये दवा ऐसा जो वो जूलियट के साथ में ये मिलकर के सब प्लान करता है, वो एक मैसेंजर भेजता है Romeo के पास में, जिससे कि वो अपने प्लान को Romeo को समझा सके, ठीक है, about the plan. He may rejoin Juliet. और इसके बाद क्या होता कि वो जो जूलियट, जो Romeo होता है वो जूलियट से मिल सकता when she awaken, जब जूलियट जगती तब Romeo से मिल सकता। She takes the potion to the night before the wedding. और ये जो उसने दवा बनाई थी
ये वो शादी के पहले उसको दे देता है, ठीक है। कौन? Friar Lawrence. She is apparently death, और फिर क्या होता है कि वो डेथ की जैसी लगती है बिल्कुल। She is, she is placed in the family crypt, और उसको, आ, वहाँ पे फैमिली क्रिप्ट पे रखा जाता है, ले जाया जाता है। The messenger fails to reach Romeo, और इधर क्या होता है, अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि Romeo के पास में जो मैसेंजर भेजा गया रहता है वो नहीं पहुँच पाता है किसी कारण से, ठीक है, टाइम पर। तो Romeo servant Balthazar informs him about the death of Juliet. तो Romeo का जो सर्वेंट होता है बाल्थजर, वो इन्फॉर्म करता है, जो, रियल, जो जूलियट की, मतलब जो ये डेथ रहती है उस डेथ को रियल समझ करके वो Romeo को इन्फॉर्म कर देता है। कौन? बाल्थजर, ठीक है, क्योंकि बाल्थजर तो ये सारी चीज़ें सचमुच का ही समझ रहा था। ओके, हाँ जी बिल्कुल। तो अच्छा एक चीज़ मैं आपको ये कोरिलेट करवा देती हूँ, जो बाल्थजर है, बाल्थजर को हम मोर देन वन प्लेस में देख सकते हैं। बाल्थजर को हम मर्चेंट ऑफ वेनिस में देख सकते हैं और बाल्थजर को हम कॉमेडी ऑफ एरर्स में भी देख सकते हैं, बाल्थजर को Romeo & Juliet में भी देख रहे हैं, ठीक है। कुछ चीज़ें पढ़ते वक्त हमें कोरिलेट कर लेनी है जिससे हमारे एग्जामिनेशंस में छोटे छोटे क्लूज इकट्ठे हो जाएं। ओके जी, कहानी में आगे चलते हैं। Romeo takes poison from an apothecary, और जो Romeo होता है वो एक अपोथेकेरी यानी जो केमिस्ट होते हैं, है ना, वहाँ से एक जहर मतलब कोई लेकर के आता है। He goes to, he goes to the Capulet crypt, वो जाता है कैपुलेट क्रिप्ट में, ठीक है। देयर ही फेसेस पेरिस, वहाँ पे उसको पेरिस मिलता है, who is mourning for Juliet, जो कि जूलियट के लिए रोया रहता, रोता रहता है, ठीक है, क्योंकि जो, वो यहाँ पे अब जूलियट की कॉमा वाली सीन चल रही, कोमा वाली सीन चल रही है, तो लोग समझते हैं कि जूलियट वाकई में मर गई है, ठीक है जी। Paris considers Romeo responsible for the death of Juliet. तो जो पेरिस होता है ना, वो, वो सोचता है Romeo को कि यही जिम्मेदार होगा जूलियट की डेथ के लिए। He fights with Romeo and Romeo kills Paris. तो वो Romeo के साथ में लड़ाई करता है, लेकिन Romeo जो रहता है वो पेरिस को मार देता है, ठीक है। He believes that Juliet is dead, और वो भी वो सच, वो वाकई का समझ लेता है कि जो जूलियट है वो मर चुकी है। Okay, he takes poison and die died. फिर क्या होता है कि वो जहर पी लेता है और उसके बाद मर जाता है। फिर Juliet wakes and finds Romeo death. इसके बाद जूलियट उठती है, जब जगती है 42 आवर्स के बाद में, ठीक है, तो वो देखती है Romeo, Romeo को मरा हुआ देखती है। और फिर क्या होता है, she takes Romeo's dagger. अब वो जो Romeo की डैगर होती है, खंजर होता है, उससे अपने आप को स्टैब कर लेती है। Okay, with it the friar returns with the prince and the Capulets and Romeo's father. जी एक सेकेंड मिस हो गया थोड़ा, कहाँ गया Romeo's father friar and friar tells the story of the two lovers. जी कुल मिला के ये कि uh, जब जूलियट जागती है, वो देखती है कि Romeo जो है वो मर चुका है, तो वो Romeo के खंजर को उठा करके अपने आप को ख़त्म कर देती है, वो फिनिश वो मर जाती है। और फिर जो फ्रायर होते हैं वो लौटते हैं प्रिंस के साथ में, कैपुलेट की फैमिली और Romeo के फादर यानी सारी फैमिली वहाँ पे इकट्ठा होती है। तो फ्रायर जो है दोनों, दो प्रेमियों की कहानी को बताता है। The two families are reconciled. अब दोनों फैमिलियों का जो झगड़ा होता है वो खत्म हो चुका रहता है। The they agree to make an end of enmity. तो वो लोग फैसला लेते हैं कि अब यहाँ पे हम लोग अपनी दुश्मनी को खत्म कर देंगे, ठीक है। इनमिटी की स्पेलिंग अच्छी है, इसको याद रखिएगा।
The prince speaks for the lover and the state, for never was a story of more woe than, uh, than this of Juliet and her Romeo. Here the play comes to an end. तो इसी के साथ में जो ये स्टोरी है, जो प्रिंस है वो बताता है, ये दोनों लवर की स्टोरी को बताता है और वो वो कहते हैं कि ऐसा उन्होंने कभी इतना ज़्यादा दुख भरी कहानी को नहीं दे, देखा या सुना है, ठीक है, Romeo & Juliet की कहानी से ज़्यादा, ठीक है। तो यहीं पे स्टोरी हमारी ख़त्म हो जाती है। आपको प्ले कैसा लगा है, आपका, अ, अगर स्टोरी इन्फॉर्मेटिव लगी हो और चीज़ें इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.